नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमरीश और स्वागत है आप सभी का We Make Creators में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपसे कंप्लीट एक ट्यूटोरियल्स बनाने वाला हूं जिसका नाम है क्रोमा इफेक्ट, Green Screen कैसे रिमूव करें। जैसे कि आप मेरे पीछे भी एक Green Screen देख रहे होंगे बैकग्राउंड, ये भी एक Green Screen का कमाल है। Green Screen से क्या होता है, हमारे पास वैरायटी आ जाती है कि हम अपने बैकग्राउंड्स को फुटेज में चेंज कर सकें, वीडियो क्लिप आउट कर सकें। साथ में अगर आप कुछ ऐसा वीडियोस बनाना चाहते हैं जहां आप कुछ एक्सप्लेनेशन वीडियो के माध्यम से अपने बैकग्राउंड में दिखा सकें चलते हुए, तो आप सारी चीज़ें कर सकते हैं। क्रोमा के बाद बहुत सारी इन्हेंसमेंट हो जाती है हमारी वीडियो की क्वालिटी की, हम बहुत ज़्यादा अपनी क्वालिटी को एकदम बूस्ट कर पाते हैं, जिससे जो यूज़र इंटरफेस है वो बहुत अच्छा दिखता है। इससे आपकी वीडियो की लाइक क्वालिटी भी बढ़ती है और व्यूअर्स आपसे ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं। जस्ट लाइक विवेक बिंद्रा, उनको आपने देखा होगा वो भी क्रोमा पे शूट करते हैं, या फिर जितने भी मोटिवेशन स्पीकर और वीडियोज़ बनाते हैं वो ज़्यादातर लोग क्रोमा पे शूट करते हैं, जिससे वो अपने बैकग्राउंड में उनके पास कस्टमाइजेशन फीचर मिल जाता है जो बहुत कुछ दिखा सकते हैं। जरूरी नहीं है कि अच्छा लगने के लिए क्रोमा यूज़ करते हैं, लोग तो ऐसे ब्लॉग और बहुत सारी सिनेमैटिक शॉट्स ले लेते हैं, लोग क्रोमा हटा के एग्जैक्ट वही चीज़ें करोड़ों रुपए खर्च करके स्टूडियो बना देते हैं। बट क्रोमा एक सस्ता, सुविधा, जुगाड़ू, टिकाऊ है, जिससे आप बहुत सारी चीज़ें और लेकिन कहते हैं जैसे बी एफ एक्स कहते हैं, वो सारी चीज़ों में यूज़ होता है, खैर उन चीज़ों में तो, लेकिन फिर भी आप स्टार्टिंग लेवल पे बहुत कम पैसों में यूज़ कर सकते हैं। जैसे Green Screen में क्रोमा हो और वो इसकी एक वीडियो प्रॉपर आपने इसके बाद आपको प्रॉपर मिल जाएगी। लेकिन चलिए मैं आपको फिल्मोरा के थ्रू दिखाता हूं कि किस तरीके से आप Green Screen Remove कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको आना होगा Wondershare Filmora 9 पे। जैसे आप आते हैं आपको मीडिया, ऑडियो, टाइटल, ट्रांजैक्शंस, ये कुछ इसके जो लेआउट सिस्टम्स हैं, जो फ्रेमिंग है, किस तरीके से स्ट्रक्चर है ये पूरा फिल्मोरा, वो दिखेगा। तो ऑटो डिफॉल्ट है मीडिया। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, कहाँ से भैया आपको चाहिए क्या वीडियो, वो आप ला सकते हैं। तो मैं यहाँ पे कैनन में मैंने कुछ वीडियो शूट करी हैं आप लोगों के लिए, वो वीडियोस मैं ले लेता हूँ, राइट। और ये वीडियो मैंने यहाँ से ले ली साहब। जैसे मैंने वीडियो ले ली, ये आ गया मीडिया स्टोर में, इंपोर्ट फाइल में, इसे उठा के मैं कहीं भी ले लेता हूँ। जहाँ आप प्लस पे क्लिक करेंगे तब भी शुरू में आपको फ्रेम रेट पूछेगा। मैं 25 फ्रेम पर सेकंड रखता हूँ, मुझे कोई फिल्मिंग नहीं करनी जिसमें ज़्यादा फ्रेम हो। अब आपको दो चीज़ सिखाऊंगा, एक तो Green Screen, साथ में कई बार होता है ना जब आप ग्रीन पे पर्दा शूट कर रहे होते हैं, साइड में ग्रीन से अलावा भी कुछ चीज़ें शूट हो जाते हैं, आपको कहते हैं यार ये तो गड़बड़ हो गया। गड़बड़ नहीं होता, सारी चीज़ें ठीक हो जाएंगी। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको करना है राइट क्लिक आराम से, उसके बाद Green Screen पे क्लिक कर देंगे। जी हाँ, फ्रेम पूरा आ जाता है। पहले मैं कहाँ पे हूँ, मैं यहाँ पे हूँ, थोड़ा सा क्या बोल रहा हूँ। जैसे ये चीज़ खुल चुकी है, मुझे क्या रखना है इसके पीछे, कोई कोई वॉलपेपर रखना है? हाँ जी सर, मुझे इसके पीछे एक वॉलपेपर रखना है। तो फिलहाल मैं उसे भी इंपोर्ट करना पड़ेगा, है ना। तो मैं डेस्कटॉप पे जाता हूँ, मैंने एक पोस्टर रखा हुआ है बैकग्राउंड कवर, राइट, ये ले लिया। अब मैं इसके नीचे जाके ये चीज़ पार्ट लगा देता हूँ, थोड़ा सा टाइमलाइन को खींच के बड़ा कर देता हूँ। देखिए अभी भी साफ नहीं दिख रहा, डबल क्लिक करेंगे और ग्रीनरी पे क्लिक करके मैं थोड़ा ब्लैक पे ले लेता हूँ और डॉटेड गया सीधा, हाँ। अब मुझे क्या करना है, वैसे भी करने की ज़रूरत नहीं थी, ये एक्स्ट्रा काम है कि आप इस पे जाएं, कलर चूज़ करें, फिर इस डॉट पिन को लें, यहाँ पे जाके क्लिक करें। फिल्मोरा में इतना कुछ करने की ज़रूरत नहीं होती। जैसे ये तीन चार चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले मैं इसको जाऊंगा टॉलरेंस पे। देखिए टॉलरेंस पे ना हमेशा 50 54 के करीब रखना होता है, मैं अप्रॉक्स रखता हूँ 51, ठीक है, ट्राई करते हैं। उसके बाद ऑफेस्ट, जो ये ऑफ ऑफसेट है, ऑफसेट मतलब पीछे की चीज़ें कितनी साफ दिखेंगी, पर ये है कि जब वो चीज़ साफ दिखेगी तो आपको भी वो एजेस कम करेगा हमेशा। तो इसका बेटर तरीका क्या है, प्ले करते हुए ठीक करते हैं। चलिए साहब, अब देखिए कम हो रहा है, जैसे मैं ठीक करूँगा राइट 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 ये ठीक होने लगेगा, पर थोड़ा सा ये पार्ट ऐसे रहने देते हैं। टॉलरेंस हो चुका है। अब मैं एजेस की बात कर रहा हूँ, एजेस की तरफ बढ़ रहा हूँ, राइट एजेस भी अच्छा हो रहा है, हो रहा है, ज़्यादा तो नहीं हो गया, ज़्यादा हो गया साहब, कम कर लेते हैं, जी हाँ कम हो गया। अब मैं एज फेज कितना करना चाहिए, ज़्यादा करूँगा तो एकदम से जादू टाइप दिखेगा, जितना कम करूँगा वो पार्ट को मेरे को कट करेगा, बट मैं ज़्यादा भी कट नहीं कर सकता, इतना ठीक है मेरे लिए, राइट। तो ये चीज़ें मेरी बन चुकी हैं, क्रोमा मैंने कट कर लिया, लेकिन एक दिक्कत है, देखिए साइड में देखिए क्या दिख रहा है इस वाले पार्ट में, जो मेरी ऑफिस में जो अवार्ड्स हैं वो दिख रहे हैं, जो शायद आप लोग लेने की कोशिश कर रहे होंगे। इसको कट करने का सिंपल तरीका, वही राइट स्किल पे क्लिक करिए। यहाँ पे, यहाँ पे आपको एक बहुत आसान सा ऑप्शन दिख रहा होगा, वो आपको क्या दिख रहा है, क्रॉप एंड फिट और crop and zoom. Crop and zoom पे क्लिक कर लीजिए साहब। जैसे ही क्रॉप पे क्लिक कर लेंगे, ये देखिए बहुत सिंपल है, आपको ये ना स्टैंडर्ड साइज में दिख रहा होगा, बट क्रोमा कट करने के लिए ओरिजिनल रेशियो की जरूरत भी नहीं है, कस्टमाइज कर सकते हैं आप अपने अकॉर्डिंग, जहाँ जहाँ पे कट है, इतना पार्ट कट है, जितना आपको पार्ट चाहिए सिर्फ उतना ही लेना है तो उतना ले लीजिए, फिलहाल तो मुझे इतना ही चाहिए, राइट। मैं क्लिक कर देता हूँ। अब देखिए सारी चीज़ें गायब हो गई, पीछे मेरा क्रोमा फिट हो गया बहुत बढ़िया सा। आपको इस साइड भी गायब करना था कि भाई इधर मेरा हाथ नहीं जा रहा है, तो आप इधर भी कट कर सकते हैं। लीजिए दोबारा से आते हैं, फिट, और इधर से इतना पार्ट आप डिलीट कर सकते हैं और प्ले करके भी देख सकते हैं कि कुछ चीज़ें चल रही हैं नहीं चल रही हैं। भगा के देख लेते हैं साहब, मैं क्रोमा से बाहर तो नहीं आ रहा। ये एक बेस्ट पार्ट है कि मेरी उंगली बाहर तो नहीं जा रही है, है ना, बाहर नहीं गई, नहीं गई, कहीं भी नहीं गई, है ना। तो ओके कर दीजिए। अब देखिए समझ आ गया, अब वो बिल्कुल साफ साफ दिखेगा। तो इससे बेटर तरीका और कुछ हो नहीं सकता है। अब आपको प्रोड्यूस करना है, एक्सपोर्ट पे जाइए और वो चीज़ें कहाँ पे सेव करना है, एम पी फोर में करना है, कर लीजिए। एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट पे कर देंगे, भैया एक्सपोर्ट होना शुरू हो गया। ये तरीके हैं जिससे आप वीडियोस बना सकते हैं। मैंने कोई अभी ये पार्ट कट नहीं किया था स्टार्टिंग का, वो ज़रूरत भी नहीं थी, फिलहाल हम क्रोमा चाहिए देख रहे थे। I am sure आपको ये समझ आ गया होगा।
तो दोस्तों देखा आपने कि किस तरीके से आप Green Screen Remove कर सकते हैं और ये सब तरीके हैं जो आप एक अच्छे यूट्यूबर बन सकते हैं। तो अगर आप भी चाहते हैं कि यूट्यूबर बनना, लॉकडाउन पे घर पे एक ऑनलाइन सही तरीके से अर्निंग करना, तो दोस्तों यूट्यूब मिलियनर एक कोर्स है जिसे आप ज्वाइन करने के बाद सक्सेसफुल यूट्यूबर बन सकते हैं। क्योंकि आजकल कॉम्पिटिशन बहुत है, सही निश पे काम करना, किस तरीके से काम करना, 100 सब्सक्राइबर्स के बाद क्या स्टेप लेना, 1000 के बाद क्या नई चीज़ें करना, वो चीज़ आपको वही सिखा सकता है जिसके पास एक एक्सपीरियंस। और मैंने महात्मा जी टेक्निकल पे 5.3 मिलियन से भी ज़्यादा सब्सक्राइबर्स गेन किए और We Make Creators, अमरेश भारती और सो मेनी चैनल्स जो मेरे अंडर काम कर रहे हैं उनके लिए मैं कर रहा हूँ। तो
दिए हुए नंबर पर कॉल करिए, टीम आपको बताएगी कि किस तरीके से आप सक्सेसफुल यूट्यूबर बन सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।